हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to cook with NK. Ramzan special recipes में आज मैं आपके साथ chicken 65 की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। Chicken 65 को बनाना बहुत ही आसान है और घर के ही कुछ सामान से आप उसे बना सकते हैं। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा।
तो चलिए chicken 65 की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम chicken को मैरिनेट करेंगे। मैंने यहाँ पे 500 ग्राम boneless chicken लिया है और उसे अच्छी तरह से वॉश करके ड्राई कर लिया है। Chicken 65 बनाने के लिए boneless chicken का ही इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले chicken में तीन बड़े चम्मच दही डाल देंगे। उसके बाद एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच चिकन मसाला या गरम मसाला डाल देंगे और एक चम्मच Kasuri methi डाल देंगे। आधे नींबू का रस डालकर सारे मसालों को अच्छी तरह से chicken में मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से सारे मसालों को chicken में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और उसके बाद उसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देना है। तो अभी हमारा chicken मैरिनेट हो चुका है। अब उसमें हम एक अंडा जर्दी के साथ डाल देंगे। उसके बाद उसमें दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और उसी के साथ दो बड़े चम्मच मैदा डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। उसमें से हम chicken को फ्राई कर लेंगे। तो सबसे पहले तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। उसके बाद उसमें chicken के पीसेस डालकर उसे फ्राई होने के लिए रख देंगे। एक साथ जितने पीसेस आप उसमें डालना चाहे डाल सकते हैं। Chicken डालने के बाद उसे हाई फ्लेम पे ही दो से तीन मिनट के लिए फ्राई होने देना है। दो से तीन मिनट के लिए उसे बिल्कुल भी नहीं हिलाएंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे और उसे चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम कर लेने के बाद उसे कंटिन्यूअसली 10 से 12 मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि अंदर से chicken भी अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो अभी अच्छी तरह से chicken फ्राई हो चुका है। अब उसे हम निकाल लेंगे।
और उसके बाद इसी तरह से सारा chicken फ्राई कर लेंगे। तो अभी सारा chicken फ्राई हो चुका है तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। chicken को फ्राई कर लेने के बाद उसमें हम तड़का लगाएंगे। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करेंगे और उसमें एक चम्मच राई डालकर उसे अच्छी तरह से तड़कने देंगे। उसके बाद उसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक डाल देंगे। हल्का सा सौते करेंगे और उसके बाद Curry leaves और लाल सूखी मिर्च डाल देंगे और उसी के साथ सफ़ेद तिल डालकर उसे अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। और उसके बाद हमने जो chicken फ्राई करके रखा है वो डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो हमारा chicken 65 बनके तैयार हो चुका है। तो देखते ही मुंह में पानी आ जाए इस तरह का chicken 65 बनके तैयार हुआ है। तो अभी हम उसे डिश आउट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग और क्रिस्पी सा chicken 65 बनके तैयार हुआ है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने इफ्तार के मेनू में मेरी इस रेसिपी को ज़रूर शामिल कर लीजिएगा। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है।